नमस्कार मैं अभी सेख चोदरी प्राइम न्यूज 24 में आपका स्वागत है खबर राजस्थान से है यूँ तो परदेश में सरकार के 5 साल पूरे होने को आए हैं नई सरकार बनने जा रही है चन दिनों बाद आगामी साथ तारिक को पूरे परदेश में विधान सभा चुनाव 2018 होने वाला है चुनावी समर अपने परवान पर है और चुनावी रण बांपुरे चुनावी मैदान में सज्ज हो उतर चुके हैं परदेश के जन जाती बाहूल जिले डुंगरपुर में जहां चार विधान सभा सीटे है चारो ही जन जाती के उमिद्वारों के लिए आरख्शित है डूंगरपुर जीले की चारो विधानसभा की सीटों पर कॉंग्रेस, भाजपा और भारत्रिय ट्राइबल पार्टी में त्रिकोणिय संगर्स के हालात बन रहे हैं पहली बार परदेश के चुनावी समर में उतरने वाली भारतिय ट्राइबल पार्टी दोनों ही दलों कॉंग्रेस और भारतिय जन्ता पार्टी के लिए सिर्धर्द बन रही है एक और भाजपा पिछले चुनाव में चारो ही विदान सबा पर अपने उम्मिदवारों की जीत से सत्ता में थी उसके लिए चारो सीटों पर जीतना प्रतिश्टा का विसे बन चुका है वहीं कॉंग्रेस का गड़ माने जाने वाले डुंगरपुर की चारो सीट पर कॉंग्रेस खोई भी परतिश्टा प्राप्त करना चाहती है कॉंग्रेस भाजबा और भारतिय ट्राइबल पारटी के उम्मिदवार अपने समर्तों को के साथ सुबह होते ही अपने विदान सभा शेत्रों में अपनी जीत को सुनिचित करने के लिए निकल जाते हैं तो देर शाम अपने घरों को वापस आते हैं चुनाओं में अपने उम्मिदवारों को जीत दिलाने के लिए राजनेदिक डल वो हर संबत परव्यास कर रहे हैं जिससे उम्मिदवार की जीत सुनिचित हो सके इस बार एक राजनेदिक दल ने अपने उम्मीदवार को जीत दिला फिर से सत्ता पर काभी जोने की मंसा से सोचल मीडिया के दुआरा घटिया परचार करने पर आ गया है जी हाँ हम बात कर रहे हैं उस घटिया संदेज की जिसमें एक नारी को दिखाया गया है जिसमें उस महिला की इज़त को तार-तार किया जा रहा है चितर में महिला ने एक ब्लाउज को पैन रखा है जिस पर कमल के बहुत सारे चितर छपे वे हैं और उस चितर में महिला की इज़त को जादा से जादा नंगा करने का पर्यास करते वे उसके नीजी अंगों को दिखाया गया है इतना ही नहीं वाटसेप पर घटिया तरीके से भाजपा के प्रचार के लिए बेजे जा रहे है इस फोटो के उपर एक हिंदी में संदेश भी लिखा हुआ है जिसमें लिखा गया है कि क्या अब कमल के बटन को नहीं दबाओगे एक तरफ तो भाजपा अपने भाशन में विग्यापन में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नारे लगाती हुई दिखाते हुए नहीं थकते वहीं दूसरी तरफ इस तरह की घटिया परचार समागरी को आमजन के सामने सोचल मीडिया के माद्यम से परोस रही है इस साफ तोर पर महिलाओं को लेकर भाजपा के दोहरे माप दंड को रखने की प्रविर्टी जनता के सामने साफ तोर पर सामने आ रही है अब जनता को यह सुनिशित करना चाहिए कि जो राजनेतिक दल घटिया तरीके से परचार कर चुनाओं जीत कर सत्ता में आना चाहता है क्या वैं सत्ता में दुबारा आने के बाद महिलाओं की किस तरह से इज़त करेगा इस बात का अंदाजा हम इसी से लगा सकते है इस चुनाओं में भाजबा के उम्मिदवार को जीता कर क्या सत्ता में दुबारा इनको लाना है या उन महिलाओं को सुचना चाहिए जो अपने मतर का परियोग करेंगी प्राइम लिउस 24 के लिए राजस्तान से विपिन जोशी की खास रिपोर्ट